Hello guys, welcome back to my channel drama series. Episode 12 तक की कहानी आपको पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ, जिसका लिंक आपको मेरे वीडियो सेक्शन में मिल जाएगा। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि जिया अपनी माँ की आत्मा में बार बार घुसने की कोशिश करती है ताकि वो सच्चाई पता लगा सके कि 20 साल पहले हुआ क्या था और उसकी माँ को किसने मारा था। आगे जिया को पता चलता है कि उस रात आखिरकार हुआ क्या था। उस रात इनबम के अंकल इनबम को लेकर जिया की माँ के पास आए थे और होंगसिक जिया की माँ को अपने भतीजे का भूत भगाने को कहता है। तो जिया की माँ सारा तंत्र मंत्र करती है और विधि स्टार्ट करती है। तो जिया की माँ होंगसिक को बताती है कि इन बम को मरना होगा, अगर हम इन बम को नहीं मारेंगे तो ये भूत पूरी दुनिया में तबाही मचा देगा और फिर हमारे पास कोई रास्ता नहीं होगा इस दुनिया को बचाने का, इसलिए इन बम को मरना होगा। तो होंगसिक इस बात से एग्री नहीं करता और वो अपने भतीजे को बचाने लगता है और इसी चक्कर में इनबम के अंदर जो अंडा भूत रहता है वो जिया की माँ के अंदर चला जाता है और जिया की माँ होंगसिक पर हमला कर देती है और ये सब इनबम देख लेता है कि तभी उधर से जिया भी उस लाइन को क्रॉस कर देती है जो कि उसकी माँ ने उस भूत को कैद करने के लिए बनाया था। आगे जिया की माँ जिया को कहती है, तुम यहाँ क्यों आई हो? तो जिया कोई जवाब नहीं देती। तो और जिया अपने माँ का ऐसा रूप देखकर डर जाती है क्योंकि उसकी माँ अंडे भूत के कब्जे में होती है, जिस वजह से वो अपने आप पर काबू नहीं कर पाती। तो जिया की माँ जिया को कहती है, मुझे ये तंत्र मंत्र से मारो। तो जिया अपनी माँ को मारने से मना कर देती है। तो जिया की माँ कहती है, मैंने तुम्हें सिखाया है ना इसे कैसे चलाते हैं, सेम उसी तरह मुझ पर भी चलाओ। तो जिया अपनी माँ की बात मान लेती है और अपनी माँ के सीने में वो स्टिक भोग देती है, जिससे उसकी माँ की वहीं पर मौत हो जाती है। और जिया की माँ की सारी शक्ति इन बम और जिया के पास चली जाती है और जिया की माँ का खून उस रिकॉर्ड पर भी लग जाता है और दोनों बच्चे बेहोश हो जाते हैं। आगे प्रेजेंट की स्टोरी दिखाई जाती है जहां जिया इनबम के बाहों में बेहोश हो जाती है। तो इनबम जिया को हॉस्पिटल ले जाता है और उसके पास ही बैठा रहता है उसका हाथ पकड़ के। तो मिस जो कहती है, उसका हाथ छोड़ दो। तो इनबम कहता है, मैं उसे गर्म करने की कोशिश कर रहा हूँ, मेरा हाथ छूते ही वो बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। तो मिस जो कहती है, तुम बहुत कर चुके हो उसके लिए, अब तुम उसके लिए कुछ भी नहीं कर सकते। उसने अपनी माँ की आत्मा को बस में करने की कोशिश की थी, इसलिए उसे थोड़ा टाइम लगेगा ठीक होने में, वो ठीक हो जाएगी, इसे तुम टेंशन मत लो। आगे वो लोग रूम से बाहर आ जाते हैं। तो मिस जो इनबम को बताती है कि आखिरकार जिया की ऐसी हालत कैसे हुई। जिया 20 साल पहले क्या हुआ था उसका पता लगा रही थी और अपनी माँ की आत्मा में बार बार जा रही थी ताकि वो ये पता लगा सके कि 20 साल पहले हुआ क्या था और इसी वजह से जिया की ऐसी हालत है। आगे इनबम जिया के उठने तक का वेट करता है। दूसरी तरफ चेयरमैन डू बौखलाया हुआ होता है क्योंकि तेजिन ने उसे धोखा दे दिया और, और मेमोरेंडम उसे नहीं दिया, जिस वजह से चेयरमैन डू का दिमाग घुमा हुआ होता है।
तो चेयरमैन डू अपने आदमियों को ऑर्डर देते हैं तेजिन को पकड़ने के लिए। इधर तेजिन लंच कर रहा होता है कि तभी उसकी मुलाकात रेस्टोरेंट के मालकिन के बेटे से होती है। तो तेजिन उसे पहचान जाता है और तेजिन उसे उसकी माँ का नंबर देता है और कहता है, अपनी माँ से बात करो, वो तुम्हारा वेट कर रही है। और ये कहकर तेजिन वहाँ से भाग जाता है क्योंकि चेयरमैन डू के गुंडे उसके पीछे पड़े होते हैं। दूसरी तरफ जिया को होश आता है तो जिया इनबम के साथ अच्छे से पेश नहीं आती कि तभी वहाँ मिस जो भी आ जाती है। तो जिया इनबम को बाहर जाने को कहती है और वो बाहर चला जाता है। तो जिया अपना सारा गुस्सा मिस जो पर निकालती है और कहती है, आप जानती थी ना मेरी माँ की मौत मेरी वजह से हुई थी, लेकिन आपने मुझे नहीं बताया। मैंने हमेशा आपकी बात मानी, आपके दिखाए हुए राह पर चली, लेकिन आपने मुझसे इतना बड़ा सच छुपाया कि मैंने ही अपनी माँ को मारा था। आपने मुझे क्यों नहीं बताया कि 20 साल पहले क्या हुआ था? तो मिस जो कहती है, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है, बस बस तुम उस अंडे भूत को भगा रही थी और तंत्र मंत्र की विधि कर रही थी, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है। तो और मिस जो जिया को समझाने की कोशिश करती है, पर जिया मिस जो की एक भी नहीं सुनती और कहती है, आप चुप रहिए मिस जो, आपने मुझे धोखा दिया है, मुझे आपकी शक्ल नहीं देखनी, यहाँ से चले जाइए। तो बेचारी मिस जो सैड हो जाती है और वहाँ से चली जाती है। तो इनबम मिस जो से पूछता है कि आखिरकार अंदर क्या हुआ, तो मिस जो कोई जवाब नहीं देती और वहाँ से चली जाती है। आगे जी चुल भी लंच लेकर हॉस्पिटल आ जाता है और मिस जो से लंच के लिए पूछता है, पर मिस जो बिना कुछ कहे वहाँ से चली जाती है। आगे जी चुल और इनबम लंच कर रहे होते हैं तो इनबम कहता है, मिस जो और जिया के बीच आखिरकार ऐसा क्या हुआ, क्या उन दोनों के बीच लड़ाई हुई जो वो दोनों एक दूसरे से इतना खफा हैं? तो जीचुल कहता है, हमें पता लगाना चाहिए आखिरकार उन दोनों के बीच ऐसा क्या हुआ। तो इनबम कहता है, ठीक है। आगे इनबम मिस जो के पास जाता है और उनसे पूछता है कि आप दोनों के बीच ऐसा क्या हुआ। तो मिस जो इनबम को बताती है कि 20 साल पहले जिया की माँ तुम्हें मारना चाहती थी, लेकिन अंडा भूत उल्टा जिया की माँ पर अपना काबू कर लेता है। इसी कारण जिया की माँ जिया को कहती है, तुम मुझे इस स्टिक से मारो, और जिया अपनी माँ की बात मान लेती है और अपनी माँ के सीने पर वार कर देती है, जिस वजह से जिया की माँ मर जाती है। और यही सब बातें मैंने जिया को नहीं बताई, मैं नहीं चाहती थी कि जिया को दुख पहुँचे, इसलिए वो मुझसे नाराज़ है और खुद को अपनी माँ की मौत का जिम्मेदार समझती है। तो इनबम को ये सारी बातें सुनकर बहुत ही अफसोस होता है। आगे इनबम को ये बात पता चलती है कि उसके गले में जो लॉकेट है वो लॉकेट जिया की माँ ने उसे दिया था ताकि वो आत्मा से दूर रह सके, और जिया की माँ की वजह से ही वो इतने साल अच्छे से जी पाया है। तो मिस जो इनबम को कहती है, जिया ये सारी बातें भूल चुकी थी, पर उसे अब सब कुछ याद आ गया है कि वो अपनी माँ की मौत की जिम्मेदार है। तो इनबम कहता है, जिया सिर्फ आप पर ट्रस्ट करती थी, इसलिए उसे बुरा लग रहा है कि आपने जिया से सारी सच्चाई छुपाई, इसलिए वो आपसे गुस्सा है। आगे जिया ब्लू साल्ट चली जाती है, वहां जाकर मिस क्योंग से मिलती है तो क्यों कहती है, तुम अकेली आई हो, हर बार तो मिस जो आती थी, तुम तो अपने घर से बाहर भी नहीं निकलती, फिर आज कैसे निकल गई? तो जिया कहती है, मैंने अपना घर बेच दिया और मैं घूमने जा रही हूँ। तो योंग ये सुनकर हैरान होती है और उसे समझ में आ जाता है कि जिया और मिस जो के बीच कुछ ना कुछ तो ज़रूर हुआ है, जिस वजह से ये दोनों एक दूसरे से खफा है। दूसरी तरफ मिस जो मिस्टर जंग के साथ अपना गम दूर करने के लिए खूब ड्रिंक करती है कि तभी उधर से डिटेक्टिव भी आ जाता है। तो मिस जो कहती है, ये यहाँ पर क्यों आया है? तो मिस्टर जंग बताते हैं कि ये हमारी हेल्प करेगा होंग सिक के केस में। तो डिटेक्टिव कहता है, मुझे पता चला 20 साल पहले होंग सिक ने आग नहीं लगवाई थी, उसने चेयरमैन डू के कहने पर आग लगाई थी। इधर इन बम जिया के लिए परेशान होता है कि तभी उधर से मिस जो आती है और इन बम को जिया का एड्रेस देती है और कहती है, जिया तुम्हें यहाँ पर मिलेगी। तो इन बम एड्रेस लेकर बहुत खुश होता है। आगे इन बम उसी एड्रेस पर जाता है तो वहाँ पर उसे युंग मिलती है। तो युंग कहती है, तुम वही साइकिक हो ना जो जिया के साथ काम करते हो? तो इनबम कहता है, हाँ मैं वही हूँ, लेकिन आप मुझे कैसे जानती हैं? तो युंग कहती है, मुझे मिस जो ने सब कुछ बता दिया है और तुम जिया से मिलना चाहते हो ना, जिया जंगल में है, जाकर उससे वहाँ पर मिल लो। तो इनबम जिया से मिलने के लिए जंगल चला जाता है। आगे इनबम जिया के पास जाता है और कहता है, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। तो जिया कहती है, मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी और जाने लगती है। तो इनबम कहता है, मिस जो ने मुझे सारी बातें बता दी है। तो जिया जैसे ही ये सुनती है तो वो रुक जाती है। तो इनबम कहता है, तुम्हें सॉरी कहने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं अभी भी जिंदा हूँ। तो जिया कहती है, लेकिन मेरी माँ तो मर गई ना, मैंने अपने हाथों से अपनी माँ को मारा है और मुझे तुम्हें देखकर वो सारी बातें याद आने लगती है जो भी मैंने किया है, तो प्लीज़ मेरे सामने दोबारा मत आना। तो इन बम ये सुनकर सैड हो जाता है। दूसरी तरफ युंग आत्माओं को भगा रही होती है और आत्माओं को भगाते भगाते वो थक जाती है और वो कहीं जाने लगती है कि तभी उधर से इनबम आता है। तो युंग कहती है, क्या तुम किसी आत्मा को अवॉइड कर सकते हो? तो इनबम कहता है, आपने क्या कहा? तो युंग कहती है, छोड़ो इस बात पर ज़्यादा ध्यान मत दो। और युंग ये कहकर वहाँ से चली जाती है। आगे इनबम जिया को कहता है, मैं लास्ट बार तुम्हें कुछ कहना चाहता हूँ, जिसने मुझे 20 साल पहले बचाया था वो तुम थी, इसलिए मेरी जान बचाने के लिए थैंक यू. आगे इनबम जिया को मनाने की बहुत कोशिश करता है ताकि वो वापस आ जाए, पर जिया उसकी एक भी नहीं सुनती और ना ही दरवाज़ा खोलती है। तो इनबम सैड होकर वहाँ से चला जाता है। इधर जिया को भी अच्छा नहीं लगता इनबम से इतना रूडली बात करना और वो भी सैड रहती है। नेक्स्ट मॉर्निंग युंग जिया के साथ वॉक पर जाती है तो, तो युंग जिया को समझाने की कोशिश करती है कि वो साइकिक लड़का बहुत ही अच्छा है, अगर तुम उसे एक मौका दोगी तो तुम दोनों की केमिस्ट्री बहुत ही अच्छी जमेगी। क्या तुम फालतू में इधर उधर घूम रही हो, जाकर उसके साथ रोमांस क्यों नहीं करती? देखो कितना अच्छा रोमांटिक दिन है और तुम यहाँ पर मुंह लटकाए बैठी हुई हो।
तो जिया कहती है, मुझे इन सब में कोई इंटरेस्ट नहीं है। तो युंग कहती है, क्या तुम अकेले ही रहना चाहती हो और आत्माओं की तरह इधर उधर भटकना चाहती हो? तो जिया ये सुनकर शौक हो जाती है। तो युंग उसे समझाने की बहुत कोशिश करती है पर जिया उसकी नहीं सुनती, तो वो वहाँ से चली जाती है। इधर जी चुल तेजिन का पता लगाने की कोशिश करता है और तेजिन के पार्टनर से मिलता है। तो तेजिन का पार्टनर जी चुल पर हमला कर देता है। तो जी चुल अपनी जान बचाने के लिए कहता है, मैं उस लेटर का सौदा करने के लिए यहाँ पर आया हूँ। तो वो गुंडा जैसे ही ये सुनता है तो वो जी चुल को छोड़ देता है और वो दोनों उस लेटर के बारे में बात करने लगते हैं। इधर जी चुल इनबम के लिए उस लेटर को खोजने का मन बना लेता है। आगे जी चुल एक गुंडे से बात करता है और कहता है, मैं तुम्हें इतना पैसा दूंगा जितना तुम सोच भी नहीं सकते, बस मुझे तेजिन का एड्रेस दो। तो वो गुंडा कहता है, मुझे तेजिन का एड्रेस तो नहीं मालूम पर उसका फ़ोन नंबर मालूम है जो मैं तुम्हें दे सकता हूँ, बस तुम पैसे तैयार रखना, ठीक है। आगे जी चुल अपना सारा पासबुक देखता है और कहता है, मैंने इतने सारे पैसे जमा किए थे ताकि हम लोग एक घर खरीद सके, लेकिन कोई बात नहीं, मैं इनबम के लिए इतना तो कर ही सकता हूँ, हम लोग बाद में पैसे जमा कर लेंगे। कि तभी उधर से इनबम आता है और जी चुल को सारी बातें बताता है कि जिया अभी बहुत सैड है और वो उसे देखना भी नहीं चाहती क्योंकि उसे मुझे देखकर पास्ट याद आता है। तो जी चुल कहता है, टेंशन मत लो, हम उस केस को भी सुलझा लेंगे। इधर चेयरमैन डू के सारे गुंडे सबसे ज़बरदस्ती पेपर पर साइन करवाते हैं और उन लोगों को ज़बरदस्ती घर खाली करने को कहते हैं। तो बेचारे के पास कोई ऑप्शन नहीं होता क्योंकि जिया पहले ही अपना घर बेच चुकी होती है। तो वो लोग डर की वजह से पेपर साइन कर देते हैं। दूसरी तरफ रेस्टोरेंट मालकिन का बेटा उससे मिलने आता है तो उसकी माँ अपने बेटे को देखकर बहुत खुश होती है और कहती है, बैठो मैं तुम्हारे लिए सूप लाती हूँ। कि तभी कुछ देर बाद उसे एक कॉल आता है और उस कॉल में उसे बताया जाता है कि उसके बेटे की मौत हो गई है। तो उसके बाद उसके माता-पिता भागते हुए हॉस्पिटल जाते हैं और अपने बेटे के शव को देखकर खूब रोते हैं। आगे जिया को भी पता चल जाता है कि रेस्टोरेंट मालकिन का बेटा अब नहीं रहा। इधर सब कोई रेस्टोरेंट मालकिन के बेटे को श्रद्धांजलि देते हैं कि तभी वहाँ जिया भी आती है और वो भी श्रद्धांजलि देती है। तो जिया को पता चलता है कि रेस्टोरेंट मालकिन के बेटे की आत्मा को मुक्ति नहीं मिली है। आगे जिया अपने घर जाती है और अपना सारा सामान पैक करती है और सैड रहती है। दूसरी तरफ वो लेडी अपने बेटे की याद में आंसू बहा रही होती है और वो सोच रही होती है कि उसके बेटे की आत्मा यहीं पर है। तो वो लेडी जिया के पास जाती है और उसे सारी बातें बताती है। तो वो तंत्र मंत्र करने के लिए तैयार हो जाती है और इनबम को कॉल करके बुलाती है और कहती है, तुम मेरे आज साइकिक बनोगे, वो भी लास्ट टाइम। तो इनबम ये सुनकर खुश भी होता है और सैड भी होता है। आगे जिया अपनी विधि शुरू कर देती है तो उस रेस्टोरेंट मालकिन के बेटे की आत्मा आ जाती है। तो जिया इनबम को अपना नेकलेस निकालने को कहती है तो इनबम अपना नेकलेस निकाल देता है। तो वो बंदे की आत्मा इनबम के शरीर के अंदर जाती है पर वो बाहर निकल जाती है, सेम जिया की माँ की आत्मा की तरह। जब जिया भी अपनी माँ की आत्मा को इनबम के शरीर में डालकर मुक्त करवाने की कोशिश कर रही थी तब भी ऐसा ही हुआ था, उसकी माँ की आत्मा इनबम के शरीर से छू कर निकल गई थी।
तो इनबम जिया को कहता है, जिया क्या हुआ? तो जिया को कुछ समझ में नहीं आता आखिरकार ये हो क्या रहा है कि तभी जिया की नज़र उस टोपी पर पड़ती है जो उस रेस्टोरेंट मालकिन के बेटे का रहता है और वो लेडी उस टोपी को देखकर कहती है, मैंने अपने बेटे को मारा है, मैंने उसे खाने नहीं दिया। और वो फूट फूट कर रोने लगती है कि तभी एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है जहाँ पर उस लेडी का बेटा सोकर उठता है और सीधा खाने के लिए बैठ जाता है। तो उसकी माँ को उस पर बहुत गुस्सा आता है और वो कहती है, तुम खाली सिर्फ सो और खाना खाओ, पैसे मत कमाओ, और उसे खूब खरी खोटी सुनाती है। तो उसके बेटे को बहुत गुस्सा आता है और वो बिना खाए वहाँ से चला जाता है। तो उसकी माँ अपने बेटे को देखती ही रह जाती है। आगे स्टोरी प्रेजेंट की दिखाई जाती है। तो जिया कहती है, आपकी कोई गलती नहीं थी, और जिया उन्हें शांत करती है। आगे जिया अपने घर जाती है और अपनी माँ को याद करके खूब रोती है और ये सारी बातें इनबम सुन लेता है। नेक्स्ट मॉर्निंग इनबम और जीचुल दोनों जिया के घर शिफ्ट हो जाते हैं। तो जिया कहती है, तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो? तो इनबम कहता है, रेस्टोरेंट मालकिन का घर जल्दी खाली होने वाला है, तो हम लोग कुछ दिनों के लिए तुम्हारे यहाँ रहने आए हैं। जब तक हम लोग कोई रहने का ठिकाना नहीं ढूंढ लेते तब तक हम लोगों को यहाँ पर रहने दो। तो जिया पहले तो मना कर देती है, पर इनबम के इतना जिद करने पर तो जिया उसे एक सप्ताह रहने की परमिशन दे देती है। एक्चुअली ये सब इनबम का ही प्लान होता है ताकि जिया अकेला महसूस ना करे। आगे इनबम जिया को खूब परेशान करता है ताकि वो अकेला महसूस ना करे। तो जिया इनबम से इरिटेट हो जाती है, पर इनबम को जिया को सताने में बहुत मज़ा आता है। आगे जिया और इनबम रेस्टोरेंट मालकिन के बेटे को मुक्त कराने की सारी तैयारी करते हैं और उसे मुक्त करवा देते हैं। आगे जिया को इनबम समझाता है कि ये उसकी गलती नहीं है, तो जिया समझ जाती है और अपनी माँ की फोटो को टेबल पर रख देती है। दूसरी तरफ जीचुल पैसे का इंतजाम करता है और तेजिन के पार्टनर को दे देता है। तो वो गुंडा पैसे लेकर जीचुल को मारकर वहाँ से भाग जाता है कि तभी उधर से इनबम आता है और जीचुल को संतावना देता है। एक्चुअली होता ये है कि ये प्लान इनबम और जीचुल का ही होता है तेजिन को पकड़ने का। वो लोग उस बैग में नकली नोट भरकर और ट्रैकिंग डिवाइस लगाकर उन लोगों को दे देते हैं। इधर तेजिन बहुत खुशी मना रहा होता है कि उसने चीचुल के पैसे ठग लिए, पर उसे क्या पता ये सब तो उनका प्लान था उसे पकड़ने के लिए। आगे तेजिन को भी ये बात पता चल जाती है कि वो पैसे नकली हैं और उसमें ट्रैकिंग डिवाइस लगाया गया है। दूसरी तरफ जिया मिस जो को कॉल करती है और उन्हें अपने पास बुलाती है। तो मिस जो जिया को देखकर बहुत खुश होती है। तो जिया मिस जो को कहती है, मैं एनी टाइम आत्माओं से घिरी रहती थी, लेकिन फिर भी आप मुझे अकेला नहीं छोड़ती थी आंटी। तो मिस जो जिया के मुंह से आंटी सुनकर शौक हो जाती है, पर वो खुश भी बहुत होती है। आगे जिया मिस जो को thank you कहती है। तो मिस जो जिया को अपनी स्टोरी बताती है कि मेरी भी एक बेटी थी, लेकिन वो मेरी मर्जी नहीं थी, लेकिन फिर भी मैंने उसे जन्म दिया। मेरी कोई फैमिली नहीं थी जिसके भरोसे मैं अपनी बेटी को छोड़ती। मैं काम भी करती थी और उसे पालती भी थी। एक दिन काम के सिलसिले में मैं अपनी बेटी को सुलाकर काम पर चली गई थी। जब मैं काम से वापस आई तो मैंने देखा कि मेरी बेटी मर चुकी है। तो पुलिस वाले ने मुझ पर इल्ज़ाम लगाया कि मैंने अपनी बेटी को मार डाला और मैं खुद को भी अपनी बेटी के मौत का जिम्मेदार मानती थी, इसलिए मैंने कुछ भी नहीं कहा।
इसलिए मुझे जेल जाना पड़ा। जेल से निकलने के बाद मैं तुम्हारी माँ से मिली और तुम्हारी माँ ने मुझे कहा, मैं जानती हूँ तुमने अपनी बेटी को नहीं मारा। और जिया की माँ मिस जो को उसकी बेटी की आत्मा से मिलवाती है और उसे मुक्त करवा देती है। आगे मिस जो कहती है कि तभी मैंने डिसाइड किया था कि मैं अपनी बेटी को तो नहीं बचा सकी, पर मैं तुम्हें ज़रूर बचाऊंगी और मैं तुम्हारी माँ के साथ काम करने लगी। तो जिया कहती है, हर चीज़ के लिए थैंक यू आंटी, आपने जो भी इतने साल तक मेरे लिए किया। तो मिस जो कहती है, क्या तुम मुझे जॉब से निकाल रही हो? तो जिया कहती है, मैं आपको जॉब से कैसे निकाल सकती हूँ, मेरा टेम्पर कौन सहेगा आपके अलावा, आप मेरी सेक्रेटरी हैं, समझी। और दोनों एक दूसरे को देखकर स्माइल करने लगते हैं। आगे जिया मिस जो का हाथ पकड़ती है और दोनों एक साथ खुश होते हैं। आगे तेजिन चेयरमैन डू से उस लेटर का डील करता है और उनसे मिलने जाता है। तो चेयरमैन डू के गुंडे तेजिन को पकड़कर मारने लगते हैं। इधर इनबम और जीचुल भी उस ट्रैकिंग डिवाइस के हेल्प से तेजिन के पास पहुंच जाते हैं। तभी उधर से तेजिन गुंडों से अपनी जान बचाकर भाग रहा होता है। तो इनबम तेजिन की हेल्प करता है और उसे अपने गाड़ी में बैठा लेता है। आगे इनबम तेजिन को गाड़ी से निकालता है और मेमोरेंडम के बारे में पूछता है। तो तेजिन इनबम को बताता है कि उसने उस लेटर को खो दिया है उस लड़ाई में, क्योंकि उसका लेटर उसी जैकेट में था। तो इनबम को तेजिन पर बहुत गुस्सा आता है और वो कहता है, वो आखिरी एविडेंस था चेयरमैन डू के खिलाफ, तुमने सब बर्बाद कर दिया अपने लालच के कारण। तो तेजिन भी गुस्से में कहता है, चेयरमैन डू के सारे कारनामों में मैं भी शामिल था, अगर वो जेल जाएंगे तो मैं भी जेल जाऊंगा ना। और तेजिन इनबम पर चिल्लाने लगता है। तो इनबम तेजिन को वहीं छोड़कर वहां से चला जाता है। आगे जिया सुबह सुबह उठती है तो उसके घर में चहल पहल नहीं रहती। तो जिया जीचुल को कहती है, क्या हुआ, तुम लोग आज इतना शांत क्यों हो और उदास क्यों हो? तो जीचुल कहता है, वो लेटर खो गया इसलिए इनबम परेशान है। तो जिया इनबम के पास जाती है और उसे कहती है, तुम इतनी जल्दी गिव अप नहीं कर सकते, और उसे हौसला देती है। आगे जिया इनबम को अपने साथ ले जाती है और एक मीटिंग करती है। उस मीटिंग में मिस जो भी आती है। तो इनबम और जीचुल मिस जो को देखकर बहुत खुश होता है। आगे सभी मिलकर चेयरमैन डू के खिलाफ सबूत इकट्ठा करते हैं ताकि उन्हें सजा दिलवा सके। दूसरी तरफ तेजिन जिया के घर के सामने आकर इनबम इनबम चिल्लाता है। तो इनबम घर से बाहर आता है। तो तेजिन अपना जूता इनबम की तरफ फेंकता है और कहता है, जाओ इस लेटर को लो और चेयरमैन डू को जाकर पकड़ो और उन्हें सजा दिलवाओ। तुम लोगों ने मुझे अच्छी लाइफ जीने का तरीका सिखाया और अच्छा अच्छा खाना खिलाया। फाइनली तेजिन को अपनी गलती का एहसास हो जाता है और उसे अकल भी आ जाती है और तेजिन बाय कहकर वहां से चला जाता है। आगे इनबम सबको जाकर लेटर दिखाता है तो सभी लेटर देखकर हैरान होते हैं। आगे 20 साल पहले वाला केस को मिस्टर जंग पब्लिक में रीओपन कर देते हैं और चेयरमैन डू के खिलाफ वारंट भी जारी करवाते हैं और डिटेक्टिव चेयरमैन डू के ऑफिस में जाकर सर्च करते हैं, पर चेयरमैन डू को देखकर लगता है कि उन्हें कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता इन सब से। आगे चेयरमैन डू डिटेक्टिव को कहते हैं, डिटेक्टिव आपको यहाँ से कुछ भी नहीं मिलेगा। तो तो डिटेक्टिव कहता है, वो तो बाद में पता चलेगा हमें क्या मिलता है और क्या नहीं। आगे चेयरमैन डू सारे पुलिस वालों को कॉल करते हैं अपनी हेल्प के लिए।
पर कोई भी उसकी हेल्प नहीं करता तो बेचारा पगला जाता है। इधर जिया, इनबम, जीचुल, मिस जो सभी मिलकर ड्रिंक करते हैं और अपनी जीत का जश्न मनाते हैं कि तभी उधर से तेजिन भी आ जाता है तो सभी उसे देखकर देखने लगते हैं। तो इनबम कहता है, मैंने तेजिन को बुलाया है हम लोगों के साथ पार्टी करने के लिए। तो जिया तेजिन को बैठने को कहती है और सभी मिलकर ड्रिंक करने लगते हैं और खूब एंजॉय करते हैं। आगे इनबम और जिया दोनों शॉपिंग करते हैं तो इनबम कहता है, अब चेयरमैन डू को पकड़ लिया जाएगा। तो जिया कहती है, इतना आसान नहीं है चेयरमैन डू को पकड़ना, उसके पीछे बहुत सारे लोग लगे हुए हैं उन्हें छुड़ाने के लिए, हमें और सबूत इकट्ठा करना होगा चेयरमैन डू को पकड़वाने के लिए। दूसरी तरफ चेयरमैन डू से पूछताछ की जाती है तो चेयरमैन डू साफ-साफ मना कर देते हैं कि होंग सिंह के मौत में उनका कोई हाथ नहीं है। इधर जिया मिस चॉय को मनाने की कोशिश करती है कि ताकि वो चेयरमैन डू के खिलाफ गवाही दे दे और उनका सारा काला चिट्ठा उन्हें बता दे, पर वो कुछ भी नहीं बताती। तो जिया अपना कार्ड मिस चॉय को देती है और कहती है, अगर आपका मन बदल जाए तो आप मुझे इस नंबर पर कॉल करना, ठीक है। और ये कहकर जिया वहाँ से चली जाती है। आगे चेयरमैन डू का लॉयर ये सब देख लेता है और ये सारी बातें चेयरमैन डू को जाकर बता देता है। तो चेयरमैन डू अपने लॉयर को ऑर्डर देता है और कहता है, मिस चॉय मेरे बारे में हर कुछ जानती है, अगर उसने किसी को कुछ भी बता दिया तो मेरा भांडा फूट जाएगा। इससे पहले कि वो मेरे बारे में किसी को कुछ बताए उससे पहले ही तुम उसे रास्ते से हटा दो। आगे वो लॉयर मिस चॉय को कैब में बैठा देता है और रेस्ट करने के लिए कहता है। तो मिस चॉय उस कैब से अपने घर जाने लगती है। आगे रास्ते में मिस चॉय को पता चलता है कि वो ड्राइवर कोई और नहीं बल्कि इनबम है। तो इनबम भी मिस चॉय को कन्विंस करने की पूरी कोशिश करता है कि वो चेयरमैन डू के खिलाफ गवाही दे दे, पर वो कुछ भी नहीं बताती और चुपचाप अपने घर चली जाती है। आगे मिस चॉय अपने फ्लैट में जा ही रही होती है तो उसे लगता है कि उसे अपने पापों का प्रायश्चित करना चाहिए। तो मिस चॉय जिया को कॉल करती है कि तभी उधर से एक आदमी हेलमेट पहनकर मिस चॉय के सामने से गुजरता है। दूसरी तरफ इनबम उसी गुंडे को देखता है जिसने जिया और उसे फ्रीजिंग रूम में फंसाया था। तो इनबम उस बंदे को देखकर समझ जाता है कि कुछ तो यहाँ पर गड़बड़ है। तो वो मिस चॉय के पास जाने लगता है उस बिल्डिंग के अंदर कि तभी उधर से मिस चॉय के फ्लैट में आग लग जाती है और पूरी बिल्डिंग ब्लास्ट हो जाती है। आगे ये न्यूज़ आग की तरह फैल जाती है। जब जिया ये न्यूज़ टीवी पर देखती है तो वो पूरी तरह शॉक हो जाती है और उसे इनबम की चिंता होने लगती है। तो जिया दौड़कर इनबम के पास जाती है उसी जगह पर जहाँ पर आग लगी हुई थी। तो वहाँ जाकर जिया इनबम को ढूंढने लगती है। आगे जिया को इनबम मिल जाता है तो जिया इनबम को ऐसे देखकर पूरी तरह हैरान हो जाती है क्योंकि इनबम को फिर से उसी अंडे भूत ने जकड़ लिया होता है। और यहीं पर एपिसोड 14 खत्म होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें।